Hi everyone, welcome to Abhimanyu IAS. My name is Rohit Garcha and this series is called To the Point. Uh, जिन लोगों का अभी अटेम्प्ट हुआ है और आपने मार्क्स वगैरह आपने लगा लिए होंगे, आंसर की आपको अभिपीडिया के पोर्टल के ऊपर भी uh, जो है वो देखने को मिल जाएगी। इनफैक्ट क्वेश्चन पेपर अगर किसी ने अभी तक नहीं देखा तो क्वेश्चन पेपर भी आपको अभिपीडिया के पोर्टल के ऊपर ओपन एक्सेस है, आप वो क्वेश्चन पेपर भी एक्सेस कर सकते हैं। एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ इस बार ये रही कि जिन बच्चों ने आ, हमारी करंट अफेयर्स की क्लास जो लगाई है उनका इसमें खास करके बहुत फ़ायदा हुआ है। देर वर थ्री क्वेश्चंस जो कि डायरेक्टली नोट्स में से ही आ गए करंट अफेयर्स के। ऐसा बहुत रेयर देखने को मिलता है कि जो डायरेक्ट आपके लिखे हुए नोट्स के अंदर सीधे ही सवाल आ गए हैं। तो खासकर वो बच्चे जो बॉर्डर पे फंस जाते हैं, जिनको समझ में नहीं आता है कि यार अब एक्स्ट्रा क्या पढ़ा जाए, बॉर्डर पे फंस जाते हैं, कहने का मतलब कि आप कट ऑफ के बिल्कुल दो या तीन नंबर पीछे हैं। सबसे डिफिकल्ट केस होता है कि इसके अंदर आपको क्या बताया जाए और कि आप क्या पढ़ो, क्योंकि आपने पॉलिटी भी ज़बरदस्त तरीके से पढ़ी हुई है, इसका मतलब आपने आ, सारे सब्जेक्ट्स बहुत अच्छे तरीके से पढ़े हुए हैं, बस वो एक लास्ट के कुछ मार्क्स रह गए हैं जो आइदर आपके अटेम्प्ट में प्रॉब्लम है या आपके कंटेंट में प्रॉब्लम है। अटेम्प्ट में अगर प्रॉब्लम है तो उसके लिए अलग स्ट्रेटेजी है अभिमन्यु आईएएस के अंदर, है ना, आप test series उस तरीके से डिजाइन की जाती है। There is this mentorship course जो कि यहाँ पे चलता है, जिसके अंदर थ्रू आउट आपका माइंडसेट ही चेंज करने के ऊपर बात, थ्रू आउट ट्रेनिंग बात और ट्रेनिंग उसके ऊपर चलती है कि माइंडसेट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कैसा होना चाहिए और उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि आप उस माइंडसेट में आ जाओ। एक वो कोर्स है। अगर कंटेंट की बात है, राइट, तो करंट अफेयर्स कोर्स जो यहाँ पे ऑलरेडी चल रहा है, है ना, ये लास्ट ईयर से चल रहा है and I am glad to tell you कि इसमें से बहुत डायरेक्टली जो है वो क्वेश्चंस आए हैं। बहुत जल्दी उसकी एक डिटेल्ड वीडियो भी आपके सामने आ, मैं लेके आऊँगा कि एग्जैक्टली किस दिन हमने क्लास में उसको पढ़ा था, किस तरीके से पढ़ा था और एग्जाम में किस टाइप का क्वेश्चन आया है, right. So look, you should look forward to that video, थोड़ी आपकी डिसीजन मेकिंग जो है आसान हो जाएगी। तो अगर आपका 24 का अटेम्प्ट है, क्योंकि अब तो there are 362 days left जब ये वीडियो पोस्ट हुई है, there are 362 days which are left for the next prelim. 26 मई 2024 को वो प्रीलिम होने वाला है। This is the course which is to go for. इस साल का एनालिसिस आपको देखने को मिल जाएगा और साथ में आपको आने वाले टाइम में जो करंट अफेयर्स हम पढ़ाएंगे इसके बाद में, है ना, क्योंकि अब मेरे को भी वैलिडेशन आ गई है कि जिस तरीके से मैं करंट अफेयर्स को कवर कर रहा हूँ यहाँ पे, उसमें से सवाल आते हैं, राइट। तीन क्वेश्चन, चार क्वेश्चन डायरेक्ट आए हैं, other than that derived question, चार क्वेश्चन डिराइव्ड क्वेश्चंस आए हैं कि अगर आपने नोट्स ढंग से पढ़े हैं करंट अफेयर्स के तो आप वो वाले क्वेश्चन को भी हाथ डाल सकते हो, राइट। इसके अलावा टू थ्री क्वेश्चंस ऐसे थे जिनको मैंने क्लास में कहा था कि ये क्वेश्चन तो आने ही आने हैं, आप इसको ढंग से कवर कीजिए। फॉर एग्जाम्पल बहुत सिंपल तरीके से बच्चों को यूक्रेन बॉर्डर कवर करने को कहा था, हालांकि बहुत जेनरिक चीज़ है, बट जब तक एक्सप्लिसिटली इसको बताया नहीं जाएगा कि इसको लिखना है, इन द सेंस कि इसके निमोनिक्स बनाओ कि यूक्रेन की बॉर्डरिंग कंट्रीज कौन कौन सी है, make a mnemonic out of it, है ना। तो इस टाइप के सवाल इनडायरेक्ट में वो गिन सकते हैं कि यहाँ से आया है, राइट। तो this is a current affairs course जो कि आपका प्री और मेंस दोनों कवर करेगा, right. To the point series में से there were two questions which were asked, एक G, in fact there were three questions which were asked, एक ग्रीन हाइड्रोजन का, एक जी ट्वेंटी के ऊपर जो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आए थे दो, वो दोनों एग्जैक्ट स्टेटमेंट्स आपको To the Point की इन पिछली वीडियोस के अंदर जहाँ पे जी ट्वेंटी कवर्ड है वो आपको देखने को मिल जाएगा, जब जी ट्वेंटी के अंदर हमने शॉर्ट नोट किया था। इसके अलावा जो जैन प्रोटेस्ट हुए थे इसी हेडिंग के साथ आपको मिल जाएगी, उसमें दो लोकेशंस थी एग्जैक्टली, उनमें से एक लोकेशन के ऊपर uh, सवाल जो है यूपीएससी के अंदर आया था, जो To the Point के अंदर भी कवर्ड था, which is free of cost. ये सीरीज ने तो पूरा ऑलमोस्ट जो है सीन चेंज ही करके रख दिया है। तो इट, इट्स मेरे लिए तो it's kind of a revolution कि करंट अफेयर्स का एक ऐसा कोर्स है, एक ऐसा टीचर है जो कि आपका करंट अफेयर्स को पूरी तरह सॉर्ट कर देता है। मेंस के अंदर करंट अफेयर्स की कितनी इंपॉर्टेंस है ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है, चाहे वो क्वेश्चन स्टैटिक साउंड करे, लेकिन अगर उसके अंदर आपने करंट का कॉन्टेक्स्ट डाल दिया किसी तरीके से, आपके मार्क्स इंक्रीज होंगे ही होंगे, राइट। अल्टीमेटली वो एक अपडेटेड आईएएस ऑफिसर चाहेंगे वहां पे। So this is a course which is pre and mains course, offline online format दोनों में अवेलेबल है। You get a seven days free trial for this, सात दिन का फ्री ट्रायल भी है इस पर्टिकुलर कोर्स के लिए। तो I would suggest कि आप ये कोर्स लेके देखिए, नहीं भी कंटिन्यू करना हुआ तो आपको एटलीस्ट ये समझ में आ जाएगा कि ये जो पर्टिकुलर कोर्स है ये किस तरीके से करंट अफेयर कवर कराता है, करंट अफेयर्स कवर करने कैसे चाहिए, राइट। और इस बार का जो हाई सक्सेस रेट रहा है, जिसके अंदर हमारे लगभग आठ नौ क्वेश्चंस हमारी क्लास के थ्रू ही आ गए हैं, उसका कारण ये है कि ये बहुत मेटिकुलसली प्रिपेयर्ड क्लास होती है। न्यूज़पेपर्स, मैगजीन सबसे कंटेंट निकालने के बाद में उसको फर्दर छोटा करके और उसके अंदर स्टैटिक की रिसर्च जोड़ के क्लास में दिया जाता है, and it's a discussion based class. Class में आप मजबूर हो जाते हैं सोचने के लिए कि यार ये कैसे होता है, और जब आपने किसी चीज़ को मजबूर होकर सोच लिया तो वो आपके दिमाग में बस जाती है, राइट। और इसी के ऊपर अगर सवाल आ गया तो वेल एंड गुड है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप उसे ना कर पाओ। एक ऐसा क्वेश्चन जिसको ऑल ओवर इंडिया कैंडिडेट्स छोड़ रहे हैं, आपके लिए वो ईजी बन जाएगा, right. So that is the course to opt for. सात दिन का फ्री ट्रायल है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इनकेस आपने नहीं भी अवेल करना, I would suggest कि आप ऐसे किसी इंसान को रिकमेंड कीजिए कि जिसको इसकी जरूरत है, राइट। To the Point के आज के टॉपिक पे चलते हैं, क्योंकि फिर कुछ नहीं पता कि कौन से टॉपिक से क्या सवाल आ जाए। आज का जो टॉपिक है that is Ganga Prahari, है ना। आ, क्या ये प्रोजेक्ट, इसकी न्यूज़ अभी इन दिनों थोड़ी कवर हो रहा है, ये वाला प्रोजेक्ट है ना, नमामि गंगे प्रोग्राम के अंडर का ये है Ganga Prahari, एक इनिशिएटिव है, है ना। और ये क्या करता है, it keeps a check on littering and poaching in the Ganga river to make sure that its flora and fauna are intact, ठीक है। अब देखो, अगर हम To The Point बात करें इसके अंदर तो Ganga Prahari is an initiative which works for the biodiversity conservation. अगर आपका प्रीलिम के अंदर सवाल आता है Ganga Prahari is an initiative which primarily focuses on cleaning the flow of Ganga, इस टाइप के अगर ऑप्शन आते हैं तो उसके अंदर हमने किस चीज के ऊपर टिक करना है, बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन। मेन इसका जो मुद्दा है वो बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन का है। This is called reading between the lines, है ना। तो 4000 Ganga Prahari ऑलरेडी हैं। क्या कौन लोग हैं Ganga Prahari, वो मैं आपको बताता हूँ। वैसे by the way the Prahari word, Prahari का जो लिटरल ट्रांसलेशन है हिंदी में that is पहरेदार, है ना। तो they acts as a watchman of the Ganga river. तो लिटरिंग वगैरह रोकने के लिए, पोचिंग को रिपोर्ट करने के लिए, these are the local people itself जिनको Ganga Prahari का टाइटल देके रिक्रूट किया जाता है under Ganga Namami Gange programme for the biodiversity conservation. तो वो Ganga Prahari के उनको इन रिटर्न क्या मिलता है, in return the Wildlife Institute of India W I I, right, वो उनको लाइवलीहुड ट्रेनिंग देता है, मतलब इको टूरिज्म, है ना, और इस इस चीज से रिलेटेड कि पैसा कैसे कमाया जाए, तो डब्ल्यू आई आई उस चीज की जो है ट्रेनिंग प्रोवाइड करता है। तो ये इसकी कुछ न्यूज थी। हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है कि Ganga Prahari इनिशिएटिव क्या है, नमामि गंगे क्या है, और गंगा से रिलेटेड और इनिशिएटिव कौन से हैं अदर देन नमामि गंगे। ठीक है, चलिए चलते हैं वीडियो में आगे। Ganga Praharis are the motivated and trained volunteers, ठीक है, ट्रेनिंग होती है इनकी, ट्रेंड वॉलंटियर्स हैं ये लोग, from among the local communities, ठीक है, keywords local communities working for biodiversity conservation, ठीक है जी। ये हैं इसके तीन major keywords, they are volunteers, trained volunteers from the local communities working for biodiversity conservation and cleanliness of the river Ganga with the ultimate objective of restoring Nirmal and Aviral Dhara, है ना। ये नमामि गंगे की, गंगा की थीम भी है। These volunteers have been constituted by the National Mission for Clean Ganga, है ना, NMCG and Wildlife Institute of India. तो ये एनएमसीजी WII का इनिशिएटिव है अंडर नमामि गंगे प्रोग्राम, ठीक है जी। ओवरऑल नमामि गंगे के अंडर है ये। क्या एम है इसका? It aims to establish a motivative cadre of Ganga Prahari to support the local level institutions and monitor the quality of the natural resources of the river by mobilizing local communities at the grassroots levels. Other than as a topic, है ना, एनवायरनमेंट के अंदर या फिर ये पॉलिटी का या उस, उस टॉपिक के गवर्नेंस का टॉपिक तो बेसिक है ही, it can act as an example of good governance, right. Governance के अंदर हम क्या करते हैं, it means limited government, government थोड़ा पीछे रहती है, बाकी चीजों को ज्यादा इन्वॉल्व करती है। Government acts as a steering, वो स्टीयर करती है पॉलिसीज को। तो यहाँ पे लोकल कम्युनिटीज का कॉन्फ्लुएंस देखने को मिल रहा है, यानी कि गवर्नमेंट जो है वो सिविल सोसाइटी को एक्टिवेट कर रही है साथ साथ। तो ये एक गुड गवर्नेंस का एग्जाम्पल की तरह भी काम में आ सकता है। Again this type these type of things we discuss in the class itself, right, कि क्या है, इसको किस तरीके से यूज किया जा सकता है आपके आंसर्स को बेटर बनाने के लिए। तो ये गुड गवर्नेंस का एग्जाम्पल भी है।
They have been identified through a series of site level consultative meetings and workshops held in villages located on the bank of the river Ganga and its select tributaries. ठीक है जी। क्राइटेरिया एक और क्या है, they have to be above 18 years of age, और अगर 18 ईयर से कम है तो they are enrolled in the Bal Ganga Prahari programme. ठीक है जी। ट्रेनिंग कौन करता है इसकी? Wild life institute of India. Important है ये, ठीक है जी। कौन ट्रेन करता है Ganga Prahari को, which is a programme under Namami Gange? Wild life institute of India. ये भी आपका प्री का जो है एक डायरेक्ट सवाल आपके सामने पड़ा है इधर, ये आ सकता है। Responsibilities, monitoring the river, preventing littering and reporting instances of poaching. ठीक है जी, ये एक एडिशनल फैक्ट है। यूपीएससी की आदत है इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट पूछने की, तो दिस इज द फैक्ट जो, जो है आपका प्रीलिम के अंदर आपको देखने को मिल सकता है कि यूनाइटेड नेशंस इन दिसंबर 2022, ये डेट इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है, recognised the Namami Gange initiative as one of the top 10 world restoration flagships involved in the reviving the natural world. ठीक है, तो ये टॉप 10 के अंदर ये प्रोग्राम को इंक्लूड किया हुआ है। It is that well of an initiative, है ना। किसने किया? यूनाइटेड नेशंस ने, राइट। चलिए आगे चलते हैं। नमामि गंगे प्रोग्राम क्या है, है ना। It is an integrated conservation mission approved as a flagship program by the Union government in June 2014. ठीक है, तब से चल रहा है। दैट मीन्स कि uh, अगले साल जून में इसको 10 इयर्स कंप्लीट होने वाले हैं। दैट मीन्स कि ये इनिशिएटिव इंपॉर्टेंट में आ जाता है। किसी चीज़ को 10 साल, 50 साल, 70, 100 ऐसे राउंड ऑफ से uh, साल कुछ हो जाते हैं तो वो इंपॉर्टेंट सब माना जाता है, है ना। जैसे हमने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के ऊपर सवाल देखे 2022 वाले में, तो इस टाइप के सवाल आपको देखने को मिल जाते हैं generally. To accomplish the twin objective, है ना, flagship programme. By the flagship programme वो होता है जो गवर्नमेंट का मेन इनिशिएटिव होता है और जनरली वो कोई कोर मुद्दे के ऊपर होता है, राइट। फॉर एग्जांपल हेल्थ के ऊपर होता है, एजुकेशन के ऊपर होता है, एनवायरनमेंट के ऊपर होता है, उन प्रोग्राम्स को फ्लैगशिप प्रोग्राम कहा जाता है and these are the main initiative of the government, right. तो flagship programmes are the lens जिसके थ्रू आप देख सकते हो कि हमारी जो करंट सरकार है उसका मुद्दा क्या है, उसका फोकस कहाँ है। तो वो ऐसे ऐसे प्रोग्राम्स को टैग दे देती है कि ये हमारा फ्लैगशिप प्रोग्राम है, मतलब ये हमारे जो हमने ताज पहना हुआ है उसमें एक ज्वेल है, हमने ये करके दिया है, right. Twin objective of the effective abatement of pollution, abatement मतलब खत्म करना, abatement of pollution and conservation and rejuvenation of national river Ganga. ठीक है, नेशनल रिवर गंगा ये भी एक फैक्ट है, है ना, just in case you don't know, ये उलझाने वाले फैक्ट्स हैं ये प्रीलिम में।
It is operated under department of water resources, river development and Ganga rejuvenation. कौन सी? मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंडर है ये, ठीक है। हालांकि ये बेसिक है, जो बच्चे नए हैं तैयारी में उनके लिए ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है कि मिनिस्ट्री आपको याद होनी चाहिए, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति है। The programme is implemented by NMCG and its state counterpart organisation, that is state programme management groups, ठीक है जी। इसके अलावा बाकी इसमें दैट इज ऑल फॉर अभी के लिए, इसमें इतना ही है। मेन पिलर्स इसके कौन से हैं कि नमामि गंगे प्रोग्राम चलता कैसे है, कौन कौन से मेन पिलर्स हैं। Again just have a look over it, है ना, तो आपको समझ में आएगा कि मल्टी फैसेटेड है। जब हमने स्टार्टिंग में लिखा था इसको, it is an integrated conservation mission, तो आपको यहां समझ में आएगा कि इंटीग्रेशन कैसे हुई है। सीवेज ट्रीटमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर है ना, तो नमामि गंगे प्रोग्राम का जो फेज वन था उसमें हमने यही बोला था कि अनट्रीटेड वाटर उसमें नहीं जाएगा, है ना, तो इनिशियली हमने इस टाइप के रेगुलेशन से शुरू किया था। River front development, river surface cleaning, biodiversity, afforestation, public awareness, industrial effluent monitoring and Ganga Gram, है ना। बाकी सबको समझ में आ रहा होगा। I would suggest to read about Ganga Gram. ये वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, हालांकि to the to the point है तो हम इस पर स्टिक करेंगे कि To the Point ही हम आपको इसमें बताएं। रिवर, इसके ऊपर आप एक बार जरूर थोड़ी सी रिसर्च मार सकते हैं, गंगा ग्राम क्या चीज़ है, क्या उसमें फ़ायदे हैं अगर आप गंगा ग्राम डिक्लेयर होते हो, क्या करना है आपको, है ना, कौन मॉनिटर करेगा, वो सब चीज़ें देखनी है उसमें। अदर रिलेटेड इनिशिएटिव्स क्या हैं? मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट ने 1985 में ये शुरू किया था Ganga action plan, and it was the first river action plan, right. तो Ganga action plan was the first river action plan. जहां पे फर्स्ट वगैरह चीज लग जाती है वो भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो Ganga action plan was actually the first river action plan, ठीक है जी, to improve the water quality by the interception, diversion and treatment of domestic sewage, ठीक है। Next we have National River Ganga Basin Authority, NRGBA. It was formed by Government of India in the year 2009 under the section 3, section 3 important नहीं, of the EPA Environment Protection Act. ये इंपॉर्टेंट है, 2022 के प्रीलिम के अंदर ऐसे ही ग्राउंड वाटर अथॉरिटी की उन्होंने पूछ लिया था कि कौन से एक्ट के तहत बना है, राइट। तो ये टाइप की चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं। तो एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के थ्रू बना है आपका national river Ganga basin authority, ठीक है जी। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो आपको याद रखना है। uh, सीधा क्वेश्चन आता है इसमें कि National River Ganga Basin Authority NRGBA is formed under under which of the following act, है ना। Environment protection act, wild life protection act, जो चार पांच इंपॉर्टेंट एक्ट्स है हमारे एनवायरनमेंट से रिलेटेड, है ना, पोल्यूशन कंट्रोल एक्ट, तो सीपीसीबी, इस टाइप के एक्ट जो हैं वो आपको ऑप्शन में देखने को मिलेंगे। तो हमने याद रखना है कि ये एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है।
क्लीन गंगा फंड, ये भी 2014 में फॉर्म हुआ था, है ना, to enhance the conservation treatment, waste treatment, है ना, and biotic diversity, biotic diversity को इंक्रीज करने के लिए यह क्लीन गंगा फंड था। Then we have important one, Bhuvan Ganga web app, है ना, ये क्या है, it ensures the involvement of the public in monitoring of pollution entering into the river Ganga. Reporting के लिए ये एक आपका जो है वो पोर्टल है। और 2017 में एनजीटी ने बैन लगा दिया था disposal of any waste in the Ganga river, कोई भी वेस्ट गंगा रिवर में डिस्पोज नहीं होगा, है ना। तो एनजीटी ने बैन लगाया था 2017 में। तो अब क्योंकि इसमें सब कुछ ही कवर हो गया ऑफ एनी वेस्ट, तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि अगर आपको ये प्री में आ, लिखा हुआ दिखेगा तो इट विल कंफ्यूज यू, क्योंकि इसमें स्वीपिंग स्टेटमेंट है कि कोई वेस्ट नहीं जाएगा उसके अंदर। तो आप सोचोगे अच्छा ऑर्गेनिक वेस्ट है ना, या फिर जो आसपास से जा रहा है लोकल गंगा ग्राम्स का वेस्ट है ना, इस टाइप की चीज़ें, सस्टेनेबल वेस्ट, तो वो कुछ भी नहीं, बायोडिग्रेडेबल नथिंग, कुछ नहीं जाएगा इसके अंदर, गंगा के अंदर, ठीक है। That is all for today. Wait for the detailed video. मैं कोशिश करता हूँ कि वो जल्दी एनालिसिस के साथ डाल दूंगा। हालांकि हमने क्लास के अंदर तो उसको कवर किया था आज, जब हमारी क्लास हुई थी उसको हमने कवर किया था कि हमने क्या-क्या क्वेश्चन किस-किस डेट पे हमने वो चीज़ें पढ़ी थी और क्या-क्या उसके अंदर आया है। So from I personally have gained a lot of confidence after yesterday's pre कि इस क्लास की चीज़ें जो पढ़ाई हुई हैं वो आपके एग्जाम में आ रही हैं, right. So it has motivated all of us कि इस क्लास को और ज़्यादा एनहेंस करके और डिटेल्ड बना के, ताकि कुछ भी उससे बाहर ना रहे और, और number of more number of questions are covered in the examination, right. Thank you so much for watching. My name is Rohit Garcha. जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। सीरीज का नाम है to the point and this is Abhimanyu IAS.